कुछ लगता नहीं ना टिकट में समाजवादी में?
नहीं नहीं, हमारे, हमारी ही तो पार्टी एक ऐसा है कि हम जैसे आदमी, हम बड़े ठेकेदार नहीं हैं, हम बड़े प्रॉपर्टी डीलर नहीं हैं, हमारा फ्रूट एंड वेजिटेबल का होलसेल का धंधा है।
हम्म।
आप जब भी जाइएगा हमको मंडी में पाइएगा। तो हाईजान, आप ये बताइए कि उत्तर प्रदेश के माफिया अगर उत्तर प्रदेश को छोड़ दिए होते तो अभी दो दिन पहले ब-, ब-, बलरामपुर में पूर्व चेयरमैन पप्पू खान का मर्डर हुआ।
तो आप कैसे देखते हैं?
ये कौन माफिया आके किए? मैं माफ़ी के साथ कहूँगा, आप अगर, अ, गाजीपुर के ही हम लोग नेता हैं, गाजीपुर में आप देखेंगे हमारे हर मुद्दों पे अपनी आवाज़ को मैं उठाता रहता हूँ। लेकिन
उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में आप देख रहे हैं हमारी चुनावी कवरेज चल रही है, हम दिखा रहे हैं हर चट्टी चौराहों से क्या है स्थिति, उत्तर प्रदेश में किसकी बनेगी सरकार। उसी के तहत हम हमारे बीच ateeq Ahmad साहब हैं जो Samajwadi Party के गाजीपुर के संख्यक प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष हैं। आज हमारी उनसे मुलाकात हो गई।
सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मैं ateeq Ahmad rahani, जिला अध्यक्ष अल्पसंख्यक सभा Samajwadi Party गाजीपुर, और मैं अपने समाज का, रायनी समाज का भी प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ।
अच्छा, अब आचार संहिता लागू हो गई, चुनाव का बिगुल बज चुका है, क्या आपकी तैयारी है,
सबसे पहले तो मैं चुनाव आयोग को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उत्तर प्रदेश में भी सबसे बड़ा महापर्व की तैयारी सब पार्टियाँ अपने तरीके से कर रही है, वहीं भी Samajwadi Party अपनी पूरी कमर कस लिया है और इस मेहनत का फल पाँच साल हम लोग 2022 में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav को पुनः मुख्यमंत्री बना कर देंगे।
किन मुद्दों पर आप जनता के बीच जाएँगे?
हमारा मुद्दा विकास का है, हमारा मुद्दा विकास का है।
अच्छा,
और आ, आपको बता दें कि आज पीछे पाँच साल में और इस पाँच साल में आ, आप खुद पत्रकार भाई हो, आपको ज़्यादा नहीं बताना है। आप गाजीपुर में देख लीजिए कि बहुत से विकास हमारे पाँच साल में हुए हैं। आप हॉस्पिटल जो है हमारे Samajwadi Party की देन है, ऑटोटेरियम बना हुआ है, बहुत से ट्रांसफार्मर हमारे गाजीपुर में बना हुआ, ओवर ब्रिज बना हुआ है। और चाहे वो जिस पार्टी के लोग हों, वो हर पार्टी के बच्चों को लैपटॉप, चाहे वो भाजपा के भी होंगे तो हमारे Akhilesh Yadav के लैपटॉप उनके भी घर में होगा। इस तरीके के हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का विकास है। और गाजीपुर के विकास के साथ साथ आज ट्रैक्टर टाली है, कहीं भी ट्रांसफार्मर जल जाता तो पाँच पाँच दिन दस दस दिन लोग अंधेरे में रहते हैं, आज तुरंत ट्रैक्टर टाली वहाँ जाके तुरंत सुविधा मिल जाती है। तो ऐसे तमाम तरीके के विकास गाजीपुर से लेके गाजियाबाद तक माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने दिया है। अभी आप देख लीजिए, लखनऊ में देख लीजिएगा, तमाम तरीके का विकास, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है, जैसे स्टेडियम है, वहाँ लखनऊ का बस अड्डा है, मेट्रो है, ये सारी सिस्टम है और उन्हीं विकास के मुद्दे पे फिर हम 2022 को फतह करने जा रहे हैं।
क्या कमियां रही 2017 में सरकार नहीं बन पाई?
2017 में कमियां हम लोग कहीं ना कहीं अपने विकास को जनता को बता नहीं पाए।
हम तो यही मानते हैं।
तो आपकी सफल होंगे बाईस में आप?
एकदम पूरा जनता का भी मूड है और हम लोगों का भी मूड है पूरा। हम लोग एकदम इस पर्व को बहुत बढ़िया से मना रहे हैं और जहाँ तक उम्मीद है कि हम लोग बहुत अच्छी सीट निकाल के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को देंगे और पुनः मुख्यमंत्री उनको बनाएंगे।
अच्छा, गाजीपुर में अगर देखा जाए सदर की बात किया जाए तो आपको दावेदार के रूप में देखा जा रहा है, काफ़ी आप दौड़ में आगे चल रहे हैं। तो अगर पार्टी आप पे भरोसा करती है तो क्या लगता है आप जनता में जाएंगे तो किन मुद्दों को लेके जाएंगे?
देखिए, अगर Samajwadi Party और हमारे महबूब नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री Akhilesh Yadav अगर हम पे विश्वास दिला दिलाते हैं तो सबसे पहले मैं विधायक गाजीपुर का नहीं रहूँगा। अगर पार्टी हमको टिकट देती है और जनता यहाँ का हमको चुन के ले जाती है तो मैं एक सेवक की तरह बन करके गाजीपुर में विकास करूँगा और कभी हमारे दरवाजे से कोई भी जनता हो खाली हाथ नहीं जाएगा। हम हर पल जनता के लिए समर्पित रहेंगे और जो गाजीपुर का मेन मुद्दा विकास को जोड़ने का है उसके लिए हमेशा संघर्ष करेंगे और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष से अध्यक्ष जी से गाजीपुर के लिए एक अलग से विकेश विकास पैकेज गाजीपुर को राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बखूबी जानते हैं और उनके दिल में भी गाजीपुर है, तो हमें लगता है कि वो हमको करने में बहुत आसानी होगा।
अच्छा, तो कुछ लगता नहीं ना टिकट में समाजवादी में?
जी। नहीं नहीं, हमारे हमारी ही तो पार्टी एक ऐसा है कि हम जैसे आदमी, हम बड़े ठेकेदार नहीं हैं, हम बड़े प्रॉपर्टी डीलर नहीं हैं, हमारा फ्रूट एंड वेजिटेबल का होलसेल का धंधा है।
हम्म।
आप जब भी जाइएगा हमको मंडी में पाइएगा। तो हम जैसा कार्यकर्ता भी विधायक बनने का सोच रहा है, यही हमारे पार्टी की एक खूबसूरती है। औरों के पार्टियों में तो करोड़ों करोड़ों रुपए का सेल लगा हुआ है।
अच्छा, तो एमआईएम भी आ रही है, उसको कैसे आप देखते हैं?
जी। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। एमआईएम से कोई फ़र्क प्रभाव हम लोग के ऊपर कुछ नहीं कटेगा।
कुछ और तो कटेगा।
एमआईएम से कोई वोट नहीं करेगा। हमारे चूँकि देखिए बहुत सा कुछ बात है कि अगर चुनाव का सारा एजेंडा हम बता देंगे तो भी ठीक नहीं है।
जी, तो कुछ गोपनीय रखना चाह रहे हैं।
गोपनीय रखना चाह रहे हैं, विपक्षी हमेशा भ्रम में रहना चाहिए। हम सर्व समाज की वोट को लेकर 2022 में सरकार बनाने जा रहे हैं।
लेकिन जो अगर देखा जाए सदर की अगर बात की जाए तो दा, दावेदारी जो आप कर रहे हैं, मतलब अगर आप Akhilesh Yadav भरोसा करते हैं तो आपकी लड़ाई तो एक मंत्री से है, संगीता बलवंत जी से।
जी, अब आप पूरे विधानसभा में उस मंत्री को अगर खोजिएगा तो हमें लगता है कि पाँच साल में गाजीपुर का जितना भी गांव होगा, पचहत्तर परसेंट गांव में उनका चेहरा लोगों ने नहीं देखा होगा। और इस पाँच साल में केंद्र में भी सपा सरकार भाजपा की और राज्य में भी सरकार भाजपा की और यहाँ नगर पालिका चेयरमैन भी भाजपा का, लेकिन विकास का अगर इनको खाका दिया जाएगा तो ये जीरो है।
इन्होंने आज तक कोई काम नहीं किया है और इनको लास्ट टाइम में एक झुंझुना दे दिया गया इस समाज को खिलाने के लिए।
अच्छा।
लास्ट टाइम में अगर संगीता बलवंत चुनाव जीती थी और मंत्री पद की दावेदार थी तो इनको शुरू में ही बनना चाहिए था। लास्ट टाइम में चलते चलाते वक्त इन्होंने इनको मंत्री बनाया, तो इसका मतलब आप भी समझते हैं और हम भी समझते हैं। और मैं आपको एकदम बता दूं कि Samajwadi Party बहुत अंतर, बहुत ज़्यादा अंतर के वोटों से यहाँ पे जीतने जा रही है चुनाव।
तो यहाँ कितनी सीटें निकलते हुए दिख रही है गाजीपुर की अगर बात?
हमको सातों सीटें निकल रही है गाजीपुर से, गाजीपुर से सातों सीट निकल रही है Samajwadi Party का।
गाजीपुर में। अच्छा, तो टिकट का अगर देखा जाए तो टिकट कब तक हो सकता है बंटवारा?
जी। टिकट हमको लगता है कि हफ्ता दस दिन के अंदर सारे टिकट क्लियर हो जाएंगे।
क्लियर हो जाएंगे। आपके साथ जो राजभर जी आ गए ओम प्रकाश राजभर जी, तो उनको आने से लोग बता रहे Samajwadi Party के नेता कर रहे हैं, काफ़ी फायदा उनको हो रहा है। तो उनके
बिल्कुल बिल्कुल, हमारे साथ एक बहुत बड़े नेता ओम प्रकाश राजभर जी, जो उनका समाज, अपने समाज के भी वो अच्छे नेता हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि बैकवर्ड समाज के लिए वो लड़ाई जोरदार तरीके से लड़ते हैं, इसलिए ओम प्रकाश राजभर का मैं आदर करता हूं और उनके आने से पार्टी को बहुत मजबूती मिली है। और ओम प्रकाश राजभर जी इस पूर्वांचल और उत्तर प्रदेश के वो नेता हैं, लेकिन बहुत से ऐसे नेता हैं जो आज के डेट में विधायक, मौजूदा विधायक भी हमारे पार्टी में आ रहे हैं और अभी आने का सिलसिला अब तो और चालू होगा।
अच्छा,
अच्छे अच्छे चेहरे अभी दो चार दिन के अंदर आने वाले हैं जी।
Samajwadi Party में। तो योगी जितना काम किए हैं, लोग बता रहे हैं, दावा उनका काफ़ी मजबूत है और जनता भी उनके ओर। आप देखिए ये अपशम कार्ड भी जल्द ही बनाया गया, उसमें एक एक हज़ार रुपये डाल रहे हैं। ऐसे तमाम उनके कार्य हैं, जैसे एक्सप्रेसवे की उन्होंने बात की कि एक्सप्रेसवे उनकी देन है, आज बन के तैयार हो गया है, उसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, हम ये समझते हैं कि अगर उनका काम बढ़िया होता तो इस सब लास्ट टाइम में कर रहे हैं। पाँच साल जनता उनके सरकार में तो त्रस्त थी। अब सुनने में आया कल कुछ बिजली उजली का भी किए हैं क्या, तो ये पाँच साल पहले क्यों नहीं किए? पाँच साल पहले करते, मान लीजिए कि कल के डेट में कोई सरकार आ जाए, अगर उनकी सरकार नहीं है वो प्लान बंद कर देगा तो किसी को कोई फ़ायदा मिल जाएगा एक महीने के लिए? कोई फ़ायदा नहीं मिला। ये पाँच साल पहले अगर कार्यक्रम करते तो जनता को इसका लाभ मिलता। मैं चाहता हूँ, मेरी दिली इच्छा है और मैं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav से किसी मीटिंग में निवेदन भी करूंगा, मैं चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश में दिल्ली जैसा सरकार चले।
अच्छा, तो Akhilesh Yadav जी ने तो कहा कि तीन सौ यूनिट माफ,
बिल्कुल 300 यूनिट उन्होंने कहा है बिजली माफ देने के लिए, वो देंगे। उनका जो भी घोषणा पत्र है वो पूरा करेंगे। इनका घोषणा पत्र पूरा नहीं हुआ। आज के डेट में मैं विकास के पहले ही आपसे बता चुका हूं कि हम लोग विकास के बल पे चुनाव लड़ रहे हैं। हम लोगों के सर आज कई बार आप ये देखिए, भाजपा के सरकार में कोई नियम बनता है, उस नियम को कई बार तोड़ा जाता है। आ, आप जीएसटी का देख लीजिए, आप देख लीजिए कि अभी कई बार जो बहुत बड़े नेता हैं, कैबिनेट मंत्री हैं केशव प्रसाद मौर्य जी, ये लोग क्या बात करते कुछ समझ में नहीं आता। गड्ढा मुक्त हो गया, हमें तो पूरा उत्तर प्रदेश गड्ढा मुक्त हो जाएगा फला तारीख को। हमें लग रहा है सरकार जा रही है, गड्ढा मुक्त अभी तक नहीं हुआ। क्या मजाक है ये? अरे नहीं सपर रहा है मत करो, आदेश देने की क्या जरूरत है कि पूरा उत्तर प्रदेश गड्ढा मुक्त हो गया। आप अपना खुद जो है हंसी का एक पात्र बनते जा रहे हैं, क्योंकि कभी इन लोग तो बड़े पद पे थे नहीं, ये समझ लीजिए। ये लोग खुद माफिया कैटेगरी में है। आज बुलडोजर चलाने की बात करते हैं, आज इस तरीके के बात करते हैं। बड़े भाजपा के बड़े नेताओं में सब जो है अपना एक अच्छी अच्छी धाराओं में लिप्त पाए जाएंगे ये लोग।
अच्छा,
खुद यहाँ के मुख्यमंत्री अपने मुकदमा अपने से हटाते हैं, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा। आपने हमारा परिचय पूछा तब ना हम आपको अपना परिचय बताएं।
बिल्कुल।
अगर हमारा परिचय कोई दूसरा बताएगा तब मैं विश्वास रखता हूं कि ये बात है। अब मैं खुद ही जाके बताऊं तो ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य है इस देश का।
लेकिन इनका कहना है कि उत्तर प्रदेश से जो माफिया हैं उत्तर प्रदेश छोड़ के जा, जा चुके हैं या जो हैं उनके पे बुलडोजर चल गया, उसको आप कैसे देखते हैं?
भाईजान आप ये बताइए कि उत्तर प्रदेश के माफिया अगर उत्तर प्रदेश को छोड़ दिए होते तो अभी दो दिन पहले ब-, ब-, बलरामपुर में पूर्व चेयरमैन पप्पू खान का मर्डर हुआ। ये कौन माफिया आके किए? ये कौन माफिया? अभी आपने देखा है तीन चार दिन पहले एक बहुत बड़ा माफिया को बैट, अ, क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन करते हो। ये कौन माफिया है? ये माफिया को, अ, अ, कोई छोड़ नहीं रहे हैं, ये सब काम कर रहे हैं, लेकिन किसी को अपने निजी मामले में देखकर किसी को जबरदस्त फंसा रहे हैं,
अच्छा, मतलब अगर उनकी पार्टी में है तो वो माफिया सही है, अगर दूसरी पार्टी में है तो वो माफिया।
ये समझ लीजिए। हाँ, उनके, उनके, उनके अगर कोई भी, अगर आज के डेट में हम बहुत बड़े माफिया हैं, अगर कहीं ना कहीं हमसे बीजेपी को नुकसान हो रहा है, हम अभी बीजेपी पार्टी ज्वाइन कर लें, उनके मशीन में जाके हम फ्रेश हो जाएंगे।
हाँ, अच्छा।
ऐसा बहुत सा उदाहरण आप लोग देखे होंगे, आप लोग पत्रकार हैं, हम लोग से भी ज़्यादा आप लोग जानते हैं।
लेकिन रायनी समाज की अगर बात किया जाए तो देखा जाता है आप पे ये आरोप लगते हैं कि आप खाली रायनी समाज की बात करते हैं।
जी बिल्कुल, देखिए मैं माफ़ी के साथ कहूँगा, आप अगर गाजीपुर के ही हम लोग नेता हैं। गाजीपुर में आप देखेंगे हमारे हर मुद्दों पे अपनी आवाज़ को मैं उठाता रहता हूँ, लेकिन एक जिम्मेदार हमारे समाज का भी है और जो हमारा समाज है काफ़ी दबा कुचला समाज है। हमारे समाज में पूरे उत्तर प्रदेश में पिछले हमारे सरकार में भी एक विधायक थे और इस सरकार में भी एक विधायक जो अभी बसपा से आए हैं, भिनगा से हैं।
जी।
तो मेरी एक सोच है कि हमारे भी समाज का हालत सुधरना चाहिए।
अच्छा।
तो जो जिस समाज का होगा, मैं ऐसा नहीं है कि मैं आ, सारा दिमाग अपने ही समाज पे देता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे अपने समाज की भी चिंता रहती है।
लेकिन कुछ लोग का आरोप है कि आप संख्यक प्रकोष्ठ के जिलाध्यक्ष हैं, लेकिन आप अब रायनी समाज की बस बात करते हैं, मुसलमानों की बात नहीं करते।
आप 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 हमारे कमेटी का अगर चूँकि लिस्ट होता तो दिखाते हमारे जिला अध्यक्ष जैनुल आबिदीन सिद्दीकी साहब हैं, महासचिव हैं, हमारे साथ हमारे खान साहब हैं, हमारे अंसारी साहब हैं, सारे लोगों की एक माइनॉरिटी की हर समाज के लोग की हमारी एक अच्छी खूबसूरत कमेटी है।
अच्छा।
और हमने जो सम्मेलन कराया है, दूसरी बार हमने सम्मेलन कराया Samajwadi Party में अल्पसंख्यक सभा का, इतनी जोरदार सम्मेलन कराया है कि आप हमारे जिला अध्यक्ष से या बड़े बड़े नेताओं से भी बात करिए, उसमें बड़े नेता भी हमारे मौजूद थे। ऐतिहासिक सम्मेलन है।
अच्छा।
अगर हम रायनी समाज के नेता होते तो उस तरीके का सम्मेलन मुनासिब नहीं है। वहाँ पे हमारे मुस्लिम समाज के बड़े बड़े नेता भी बैठे थे गाजीपुर में सम्मेलन में। नसन प्रधान की बात करें, बेचन खान की बात करें, सारे लोग वहाँ मौजूद थे।
अच्छा। तो मतलब हर समाज मतलब आपसे जुड़ा है।
जी बिल्कुल जुड़ा है।
तो
लेकिन आप देख लीजिएगा चुनाव के बाद फिर आपसे हमारी हो सकता है दस ग्यारह के बाद मुलाकात होगी, तो आपको लगेगा कि नहीं आपने जो बात कहा था सही है। गाजीपुर की जनता चारों तरफ हम भी घूम रहे हैं, आप भी घूम रहे हैं। यहाँ पे बहुत शोर है कि पश्चिम में बहुत ज़्यादा ओवैसी को मुस्लिम का वोट पड़ रहा है और पश्चिम वाले कह रहे हैं कि पूर्वांचल में बहुत ज़्यादा मुस्लिम को मुस्लिम का वोट पड़ रहा है।
अच्छा।
हमने अभी एक ये विपक्षी कर रहे हैं, ये विपक्षी कर रहे हैं और मैं ये बताना, मैं बताया कि बहुत सा बात मैं नहीं बताना चाहता हूँ।
ये कंफ्यूजन कौन क्रिएट कर रहा है? अच्छा।
तो हम नहीं चाहते कि हम ये जानते हैं कि उनको बंगाल से भी बीहड़ धोखा यहाँ मिलने वाला उत्तर प्रदेश में, क्योंकि देश का सबसे बड़ा ये राज्य है और ये राज्य अब की इतिहास लिखने जा रहा है।
अच्छा। अच्छा, चलिए अब अगली महीने चुनाव है और 10 मार्च को रिजल्ट आएगा और फिर आपसे मुलाकात होगी। क्या है जनता किस पे भरोसा करती है वो तो समय बताएगा। लेकिन दोस्तों हमने आज मुलाकात की ateeq Ahmad rahani साहब से, जो बहुत ही खूंखार नेताओं में इनकी गिनती होती है। फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। धन्यवाद।